बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हार्वर्ड अकेडमी की तरफ से आपको वेलकम कहते हैं। हार्वर्ड अकेडमी मुख्तलिफ़ कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स और जितने भी C S S P M S, Federal Public Service Commission, Punjab Public Service Commission, National Testing Service के एग्ज़ाम्स होते हैं, उनकी ऑनलाइन तैयारी W W W dot Harvard Academy dot com पे अवेलेबल कोर्सेज़ के ज़रिए से की जाती है। और आप हमें व्हाट्सएप पे zero triple three five seven zero six double two six पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मज़ीद जो भी आपने मालूमात डिस्टेंस लर्निंग पे या घर बैठे तालीम के लिए कोई कोर्स करना चाहते हैं, किसी जॉब की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आज हम अपने टॉपिक को मज़ीद आगे लेके चलेंगे और Aristotle की बुक, उनकी जो मशहूर तसनीफ़ बुक पॉलिटिक्स है, इसके ऊपर हमने बहस करनी है, बात करनी है। तो बेसिकली ये वो किताब है जो हमें अरस्तु की चंद एक तसानीफ़ मिलती हैं उसकी राइटिंग्स में से। तो पॉलिटिक्स एक ऐसी मजमुआ है, किताब है जिसमें मुख्तलिफ़ हमें मैनुस्क्रिप्ट मिलते हैं जिनको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। इसको पार्ट्स कितने हैं? थ्री पार्ट में डिवाइड किया गया है और हर पार्ट में कुछ टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर हमने अभी चल के बात करनी है। तो इसमें उसने सियासत पर जो उसके कंसेप्ट्स हैं, जो उसकी सोच विचार है, उसके ऊपर डिटेल से बात करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसकी जो तसनीफ़ है अबाउट पॉलिटिक्स बाय Aristotle, जो अरस्तु की किताब पॉलिटिक्स मशहूर किताब है जिसको हम सियासियात कहते हैं, उसके बारे में हमने बात करनी है। तो सियासियात क्या है? अरस्तु की सबसे फेमस जो है तसनीफ़ है, बुक है, राइटिंग है, और इसमें उसने क्या किया है कि इसके सियासी नज़रियात को वजाहत से पेश किया गया। जो उसकी थ्योरीज़ हैं अबाउट अबाउट पॉलिटिक्स, उसमें उसने बात खुल के की है। तो इस किताब में क्या किया गया, ये किताब रियासत यानी कि स्टेट और स्लेवरी, ग़ुलामी जिसको एक कहते हैं, उस वक्त ग़ुलामी का एक तरीक़ाकार था, या और उसके बाद फैमिली सिस्टम, इसके ऊपर उसने बात की है। इसके अलावा इंस्टीट्यूशंस, ये जो स्लेवरी स्टेट और फैमिली है, ये भी एक इदारे हैं। इसके बारे में अरस्तु ने अपने ख़यालात का इज़हार किया है। और इसके अलावा उसने इसमें शहरी जो रियासत है उसकी ड्राबैक्स क्या होते हैं, ड्राबैक्स, उसके ऊपर भी बात की गई है। और उसने फर्दर जो ये जो ड्राबैक्स हैं इनको रिमीडियल, रिमेडी कैसे कर सकते हैं, रिमीडियल या फिर मेजर्स के बारे में भी उसने बात की है। तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि ये जो बुक है इसके तीन पार्ट हैं, पार्ट वन, part two and part three इसके हिस्से हैं। तो आज सबसे पहले हम इसके पार्ट वाइज भी देख लेते हैं। हिस्सा अव्वल जो है इसमें कितने चैप्टर्स हैं? There are three chapters, three chapters यानी कि chapter number one, chapter number two and chapter number three. ये इस पे इसके पार्ट वन के, यानी कि पार्ट वन में चैप्टर वन, टू एंड थ्री आते हैं। चैप्टर वन में क्या बातें इसने कही हैं, ये एक सबसे पहले इंट्रोडक्टरी पार्ट है उसका, जिसमें उसने तारुफ बयान किया है और इसमें उसने ग़ुलामी, जिसको हम स्लेवरी, रियासत जिसको हम स्टेट कहते हैं, इसके अलावा उसकी फॉर्मेशन, माहियत, ठीक है, उसकी फॉर्मेशन, उसकी ओरिजिन जिसको हम इब्तदा कहते हैं, और उसकी इंटरनल स्ट्रक्चर जो है उसके बारे में उसने बात की है। तो चैप्टर वन क्या है? इंट्रोडक्शन पे, स्लेवरी पे, आ, रियासत पे, माहियत, उसकी इब्तदा और उसके इंटरनल स्ट्रक्चर किस तरीके से रियासत होनी चाहिए उसके ऊपर बात की है। दूसरा जो चैप्टर है इसमें अरस्तु ने मौजूदा रियासतों का तजज़िया, analysis of state of states, जो उस वक्त ग्रीक की रियासतें थीं उनके ऊपर इसने बात की है। और इसके अलावा उसने जो प्लेटो है उसकी प्लेटोज़ स्टेट का एनालिसिस भी उसने किया है। इसके अलावा उसने प्लेटो से जो उसके बिफोर प्लेटो थे, यानी कि बिफोर प्लेटो, उनकी जितनी राइटिंग्स हैं या फिर उन्होंने थिंकर जितने भी थे उनकी थिंकिंग या उनके ख़यालात या उनकी थ्योरीज़ के ऊपर भी बात की है और उनका एनालिसिस किया है। तो चैप्टर टू की अगर हम बात करें तो एनालिसिस ऑफ स्टेट, प्लेटो की जो स्टेट है उसका एनालिसिस, या जो बिफोर प्लेटो जितनी भी राइटिंग्स थी या थिंकर थे उनकी थ्योरीज़ का भी इसने एनालिसिस चैप्टर नंबर टू में किया है। और ये चैप्टर टू पार्ट वन का है। पार्ट वन के चैप्टर कितने हैं? वन, टू एंड थ्री। अब तीसरा चैप्टर देखें तो इसमें एक ख्याली रियासत यानी कि आइडियल स्टेट जो है, आइडियल स्टेट उसमें और उसकी टाइप्स क्या हो सकती हैं उसके बारे में उसने बयान किया है। और इस बाब में रियासतों की अकसाम यानी कि उसकी फर्दर जो काइंड्स हैं, कैटेगरीज़ हैं और उनके जो कॉन्स्टिट्यूशंस हैं, कॉन्स्टिट्यूशंस उनके ऊपर और सॉवरेनिटी के, सॉवरेनिटी की स्पेलिंग देख लेना मैं exactly S O V E R G H I N I T Y कुछ इस तरीके से, तो उसकी मुतलक़ुल अनानियत के ऊपर भी इसने बात की है। तो ये चैप्टर थ्री के बारे में आइडियल स्टेट, उसकी टाइप्स, उसकी काइंड्स और कैटेगरीज, उसके दसातीर जिसको आइन कहते हैं, इन स्टेट्स के आइन के ऊपर बात की। इसके अलावा सॉवरेनिटी कि हुकूमत किस तरह होनी चाहिए उसका तजज़िया किया, उसके बारे में इसने डिटेल से बात की। अब आ जाता है यहाँ पे पार्ट टू। पार्ट वन के चैप्टर वन टू थ्री का हमने जिक्र किया, अब यहाँ पे आ जाता है पार्ट टू और इसके भी तीन चैप्टर हैं। Chapter number four, chapter number five and chapter number six शामिल है। तो इनमें उसने तीन चैप्टर रखे हैं पार्ट टू में। उनके जो मेन चीज़ें हैं वो उनका भी हम ज़िक्र यहाँ पे कर लेते हैं। जो बाब चहारम, पंजम और जो सिक्स है इसमें आइन की अकसाम के बारे में बात की, यानी कि टाइप्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशंस, आइन की अकसाम पे बात की है। और इसके अलावा उसने रेवोल्यूशन पे बात की है, रेवोल्यूशन जिसको आप इनकलाब कहते हैं, और इस रेवोल्यूशन की बदौलत जो चेंजेस आती हैं स्टेट्स में उसकी क्या निशानी होती है, क्या प्रेडिक्शंस होती हैं, उसके बारे में उसने बात की है। इस फर्दर उसने जो बादशाहत का निज़ाम है, किंगडम, बादशाहत, किसी स्टेट की बादशाहत, उसके बारे में और उसकी फर्दर जो टाइप्स हैं, कैटेगरीज हैं, उसके ऊपर भी बात की है। और ओलिगार्की जो चंद लोगों की हुकूमत होती है उसके बारे में उसने बात की है। इसके अलावा उसने डेमोक्रेसी पे भी बात की है, डेमोक्रेसी के ऊपर भी बात की है। इसके अलावा उसने जो कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन उसमें चेंजेस या रेवोल्यूशन उसके ऊपर बात की और इनकलाब का मज़ीद तज़किरा और डिटेल से उसने बात की है। इस तरीके से चैप्टर नंबर फोर, फाइव और सिक्स में टाइप्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, उसके रेवोल्यूशन यानी कि इनकलाब और चेंजेस, बादशाहत के निज़ाम और उसके अकसाम और इसके अलावा जमहूरियत पे बात की है। इसके अलावा दस्तूर में तब्दीली और उसके इनकलाब के ऊपर इसने तज़किरा किया है। फर्दर आखिरी इसका हिस्सा जो है वो आ जाता है तीसरा हिस्सा, इसके दो चैप्टर्स हैं, chapter number seven and chapter number eight ये शामिल है। तो चैप्टर सेवन और एट में आगे चल के अरस्तु क्या बातें करता है, इन दोनों अबवाब में अरस्तु ने एक आइडियल स्टेट के बारे में बात की है। आइडियल स्टेट और उसका स्केच कैसा होना चाहिए, उसकी फॉर्मेशन क्या होनी चाहिए, इसके बारे में उसने बात की है। रियासत के बारे में अरस्तु के नज़रियात यानी कि उसकी उसका अपनी थ्योरी क्या है, थ्योरी ऑफ स्टेट वो क्या है और आइडियोलॉजी ऑफ स्टेट क्या है, इसमें उसने बात की है। इसके अलावा जो तसव्वुरात हैं एक स्टेट के बारे में उसके ऊपर इसने बात की है। तो इस तरीके से पॉलिटिक्स का अगर हम बात करें तो तीन हिस्सों पर है, पार्ट वन, टू, थ्री। और पार्ट वन में तीन चैप्टर हैं, पार्ट टू में तीन चैप्टर हैं और पार्ट थ्री में दो चैप्टर हैं। तो उनका हमने चैप्टर वाइज भी एनालिसिस किया है और उनमें जो जो हिस्से जिसमें जिस जिस चीज़ के बारे में उसने बात की उसको डिटेल से कवर किया। और आगे चल के जितने भी इसके थ्योरीज़ हैं वो सारी की सारी इसी पॉलिटिक्स से शुरू होती हैं, जो हमने चैप्टर वाइज मेन आइडियाज़ पढ़े हैं उसी के बारे में उसके थ्योरीज़ हैं, उनका हमने आगे चल के अहाता करना है। आज के लिए इतना ही। ऑल द बेस्ट, अल्लाह हाफिज़।